दो बच्चे खेल गए थे छोटी सी कथा खेलते खेलते काउं से दूर बगीचे में चले गए बगीचे में कुवा था कुई में ज्ञाकने लगे बच्चों के पास उतना ज्यान नहीं था ज्ञाकते ज्ञाकते जो बड़ा बच्चा था ग्यारा साल की उमर थी कुवा में गिर गया कुवा में पानी भी था अब छोटा बच्चा बहुत घवरा गया वाट साल का था लेकिन उसने वहां कोई नहीं था थोड़ी दोर देखा इधर उदर कोई है बुलाया आवाज कि आजाओ मेरा मित्र गिर गया कुवा में डूब जाएगा कब तक तहरेगा डूब जाएगा कोई नहीं आया तो उसने इदर उदर देखा तो एक रश्ची पड़ी थी उसको कुमा में डाला और कहा मित्र पकड़ लो इसको पकड़ा उसको अब वो मित्र इतना वजन था कि उसको वो छोटा बच्चा खेच के उपर नहीं ला रहा था फिर और पकारा लोग उनको आजाओ आजाओ मदद करो कोई नहीं आया कोई था नहीं तो उसने फिर हिम्मत किया और दोनों हाथों से खेच खेच कर खेच खेच कर उसको घजीट कर उपर ड़ दा निकल आया बाए दोनों ने पसीना पोछा और सास ठंडी लिया बोले बच गए अब गाओं में लोग जान जाएंगे घर वाले भी डाटे के पहुत लेकिन बच्चे थे गाओं आते हैं डरते डरते तो एक दूसरे से बताया किसी किसी से चर्चा किया तो गाओं के लोग इकठा हुए बोले आशिन होता इतना बड़ा लड़का ये गिर गया कुमा में और ये छोटा लड़का इनको खीचा कैसे है ये तो बहुत छोटा है खलका है शरीर का बहुत वजन अगर बढ़ जाए असी किलो तक तो ठीक है इससे उपर हो जाए तो घटानी की कोशिश करो अन्यता तुम बीमार होगे तो तुमारी पत्नी भी उठा नहीं पाएगा क्योंकि अब पती थोड़े है अब तो ये पहाड है उठे गाएगा पत्नियों को भी चाहिए कि सत्तर किलो से उपर मच जाओ फिर ज्यादा वर्लोड हो जाओगे तो ये पती नहीं उठा पाएगा दूसरा उठाने वाला कोई मिलेगा भी गुजरात में एक सज्जन कह रहे थे मेरा बेटा तो तीस किलो का वजन बहुत कमजोर मैं बीवार हो जाओगे ये मुझे कैसे उठा पाएगा ये खुद ही नहीं उठ पाता ये कमजोर है मैं बहुत बारी हूँ वजन की चिंता तो गाओं का एक बुजरग आदमी था उससे लोगों ने पूछा की बात समझ में नहीं आ रही ये छोटा बच्चा इतने बड़े बच्चे को कुई से खींच कर बाहर कैसे निकाला तो उसने का ये तो सीधी बात वो बता रहा न मैंने रश्ची डाली इसने पकड़ा और खींच कर निकाल दिया बस हो गया अरे बोले निकाल दिया लेकिन इसके बसकी बात नहीं न बोले ऐसे निकला इस से पूँछो केसे निकला तो उसने कहा मैंने आवाज दिया लोगों को बुलाया कोई आया नहीं कोई था नहीं तो मैंने अपनी हिम्मत और ताकत से मनो बल से खीच के निकाता तो बुजर्व ने कहा कि उस समय कोई ऐसा बेकती भी नहीं था जो इस छोटे बच्चे से कहता कि तू छोटा है इसको नहीं निकाल पाएगा अगर निगेटिव बात करने वाला कोई होता तो ये नहीं निकाल पाता कोई निगेटिव बात नहीं किया तो इसने निकाल कर बाहर करते आपके घर में कितने लोग निगेटिव बात करते हैं अरे तुम कुछ नहीं कर पाएगा क्या बात है पाजेटिव बात कर चीपी हुई सामर्थ को समझो मनुश्य अपनी सामर्थ का प्रियोग सब पूरा करही नहीं पाता है यहाँ पर जितने लोग बैठे हैं 3%, 4%, 5%, 6% बुद्धी का प्रियोग हो पाता है बाकी आपकी बहुत धिक उर्जा शुप्त पड़ी नहीं पारिवारी कले कलेस में, उल्जन में, दुख में, टेंसन में, चिंता में, उतार चड़ाओं में, जिन्दगी के जंजट में, इधर आपत्य, विपत्य सब तुनियां भर की आपत्य इसमें तुम अपनी उर्जा का प्रियोग नहीं कर पाते हैं, चोदा पर्शंट, बीस पर्शंट तो बैग्ज्यानिक अपनी उर्जा का प्रियोग करता है, बुद्धी का, प्रधान मंत्री, पचीस-तीस पर्शंट प्रियोग कर ले जाता है, आपकी बास में बहुत-बहुत धिक छमता है, लेकिन ये घर का रोना धोना कलह कलेश, इन उल्जनों में ही तुम्हारी बुद्धी सब नश्ट हो जाती है, और तुम उसी दुख में पड़े-पड़े अपने जीवन को विर्थ मिता देते हो, याद रखना जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, भर में कलह कलेश करना बंद कर दें, आ आपकी बहुत उनलती हो जाएंगे